Tally Help Videos में आपका स्वागत है इस वीडियो में आप Tally Prime में Ledger Vouchers GST Report का उप्योग करके किसी पार्टी के साथ transactions में जोखिम वाले Input Tax Credit या ITC को जानने की प्रक्रिया को समझींगे Tally Prime Release 5.0 में Ledger Vouchers GST Report राशी में अंतर के साथ Voucher का GST Status देखने की सुविधा के साथ आती है इसे आपको प्रत्येक Voucher के लिए जोखिम वाले ITC को जानने में मदद मिलती है इसलिए जब आप अपने विक्रेता को भुगतान करते हैं तो आप डेटा आधारत व्यावसाइक निर्ने ले सकते हैं आईए देखें कि लेजर Vouchers GST रिपोर्ट का उप्योग करके जोखिम में ITC को कैसे जाने Alt जी दबाए लेजर Vouchers GST टाइप करें या चुने और एंटर दबाए अपने सप्लायर लेजर को चुने यदि आवश्यक हो तो अब धी बदलने के हैं F2 दबाए रिपोर्ट में Voucher राशी कर राशी में अंतर तथा जोखिम में ITC कतौती के बाद शेश राशी प्रदर्शिक की जाती है कर राशी में अंतर Voucher के साथ साथ पार्टी स्तर पर भी उपलब्ध है कर राशी में अंतर से आपको पता चलता है कि ITC जोखिम में है इसलिए आप विक्रेटा के साथ विसंगती को सुझाने का विकल्ग चुन सकते हैं या कर राशी में अंतर काटने के बाद शेश राशी का भुपतान कर सकते हैं अब यदि आप ये जानना चाहते हैं कि राशी में अंतर की गणना कैसे की जाती है तो आप GST इन्फो देख सकते हैं एफ सेवन दबाएं आपको पुस्तकों में राशी और GST पोर्टल पर राशी का पता चल जाता है रिपोर्ट पर वापस जाने के लिए एस्किप दबाएं अब यदि आप बही खाते में राशी और डाउनलोड किये गए वाउचर के बीच अंतर के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो विखरेता द्वारा अपलोड किये गए वाउचर के GST पोर्टल व्यू पर जाएं आल्ट डबल्यू दबाएं पोर्टल वाल्यूस दिखाने के ये F8 दबाएं यह आपको बही खाते और पोर्टल पर वाल्यूस को देखने में सक्षम बनाता है इसलिए आपको मिसमाच का स्रोत पता चल जाएगा इसके अलावा आपको करके प्रकार, दरो और राशियों का विवरन भी पता चल जाता है आप रिपोर्ट को डिफरेंशियल मोड में देखने के ये F9 दबाएं आपको अंतर और राशी जैसा लागू हो पता चल जाएगा अस्केप बटन दबाएं और आप रिपोर्ट पर वापस पहुंच जाएंगे अब Unreconciled Transactions के लिए आप अपने Supplier को E-Mail या WhatsApp संदेश भीज़कर विसलगतियों का समाधान करना चाह सकते हैं आईए देखें कि Unreconciled Transactions को Mismatched और Available Only in Books स्टेटिस के साथ देखने के लिए रिपोर्ट को कैसे फिल्टर किया जाए फिल्टर अप्लाई करने के लिए Ctrl-F दबाए अद्वांस फिल्टर के लिए F7 दबाए आईए इसे उन वाउचर्स के लिए फिल्टर करें जिनका GST स्टेटिस Mismatched और Available Only in Books है रिपोर्ट पर फिल्टर लागू करने के ये Ctrl-A दबाए आप वो ट्रांजाक्शन्स देख सकते हैं जिनका GST स्टेटिस Mismatched और Available Only in Books है फिर आप अपने सप्लायर को एकी मेल या WhatsApp संदेश भीच सकते हैं और विसंदितियों का समाधान कर सकते हैं जैसा कि आपने देखा GST के परिप्रेक्शिय से Leisure Vouchers को देखने की सुविधा आपको जोखिम वाले ITC को जानने में मदद करती हैं इसलिए आप प्रती एक Voucher के विरुद्ध भुपतान करते समय एक सूचित निर्ने ले सकते हैं और इसके अनुसार transactions reconcile कर सकते हैं धन्यवाद टैली प्राइम में किसी भी स्क्रीन पर कार्य पूरा करने का तरीका जानने के ये Ctrl F1 दबाएं आप सहायता पाने के ये WhatsApp भी कर सकते हैं नभीन तम वीडियोस के ये टैली सल्यूशन्स चैनल को सब्सक्राइब करें